दोस्तों, अगर आपका भी डेढ़ जीबी या एक जीबी डेटा जो कि हमें एक दिन में मिलता है, बहुत जल्दी वो खत्म हो जाता है और उसका पता भी नहीं चलता कि वो यूज़ हुआ कहाँ है। तो इसका सोल्यूशन मैंने निकाला है क्योंकि मुझे भी इससे प्रॉब्लम हो रही थी बहुत ज़्यादा। मुझे जो एक दिन में डेढ़ जीबी डाटा मिल रहा था, डेढ़ जीबी बहुत ज़्यादा होता है, वो उसका पता ही नहीं चल रहा था कि वो यूज़ हो कहाँ रहा है। तो इसका सोल्यूशन मैंने निकाला है कुछ सेटिंग करके और वो सेटिंग मैं आपको भी बताऊँगा। तो इस इन सेटिंग को करने के बाद दोस्तों आप जो है, जो भी आपको डेढ़ जीबी या एक जीबी एक दिन में मिलता है उसको आप प्रॉपरली पूरे दिन भर चला पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं लेकर चलता हूं आपको अपने मोबाइल में और बताता हूं कौन सी ये सेटिंग है जो कि आपको अपने मोबाइल में करनी है।
सो गाइज़, मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल में और यहाँ पे मैं कुछ सेटिंग आपको बता रहा हूँ जो कि आपको अपने मोबाइल में करनी है। तो यहाँ पे सेटिंग पे हम अपने मोबाइल की क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबसे एंड में जाएंगे, अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है आपको सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है बिल्ड नंबर पे चार पांच बार आप इस तरीके से क्लिक करते रहिएगा तो यहाँ पे डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा और ये डेवलपर मोड आपका यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है सबसे थोड़ा नीचे जाएंगे स्क्रॉल डाउन करके तो यहाँ पे ऐप्स का सेक्शन आएगा एक, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ मीडिया ऐप्स, ये देखिए ऐप्स का सेक्शन है, डोंट कीप एक्टिविटीज़, इसे आप ऑन कर दीजिए। जो भी एक्टिविटीज़ ऐप्स करते हैं बैकग्राउंड में वो आप नहीं कर पाएंगे। और बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट इस पर क्लिक कर दीजिएगा और इसे नो बैकग्राउंड प्रोसेस, तो यहाँ से भी आपका बहुत ज़्यादा डेटा जो है वो कंज्यूम होने से बच जाएगा, ठीक है। तो ये इसे ऑन करना है, एक सेटिंग ये रहेगी। अब बैक हो जाएंगे हम और दूसरी सेटिंग दोस्तों हम करेंगे अब ऐप्स के लिए, जो कि हमारे मोबाइल में ऐप्स होते हैं सारे। तो यहाँ पे हमें सर्च करना है ऐप्स, मैं कर लेता हूँ ऐप्स, ऐप्स इस तरीके से, और ये आ गया ऐप्स। और यहाँ पे ऑल पे यहाँ पे हम अनेबल करेंगे कि जो हमने एक्टिव हमारे फ़ोन में ये सब है। तो यहाँ पे कुछ ऐप्स ऐसे होते हैं दोस्तों जो हम बहुत कम यूज़ करते हैं कि ना जो हमें कभी-कभी यूज़ करने पड़ते हैं, तो उनका लिए हम यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ये है बिक्सी बाई होम, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें इसको मैं कभी-कभी यूज़ करता हूँ, तो इसको मोबाइल डाटा पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो अलाउ बैकग्राउंड डाटा यूसेज, तो इसे हम ऑफ़ कर देंगे। तो अब ये जो है यहाँ पे कुछ भी डेटा नहीं लेगा यहाँ से, ठीक है। तो जब भी मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे यहीं पे जाके मैं इसको ऑन कर दूंगा इसके, ठीक है। तब ये, और इस ए, एक चीज़ और है इसमें कि जो भी हमें फालतू के ऐप लगते हैं कि जो हमें बहुत कम यूज़ करते हैं या कभी-कभी यूज़ करने पड़ते हैं, जैसे डिक्शनरी, तो इस पर क्लिक करके भी यहाँ से भी हम इनको ऑफ़ कर सकते हैं। अलाउड जो ये ऐप होते हैं ये बैकग्राउंड में कुछ डेटा लेते हैं जो कि खर्च करते हैं। तो ये सारे जो भी फालतू के जो भी हमें कम यूज़ करते हैं या ना के बराबर करते हैं, उनका सबका यहाँ से आपको बैकग्राउंड डेटा ऑफ़ कर देना है यहाँ से। और भी कुछ सेटिंग है जो मैं आपको बता देता हूँ, बैक होना है। और यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा दोस्तों हम करते हैं यूज़ व्हाट्सअप का, ठीक है। कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो कि हम यूज़ करते हैं और वहाँ पे भी हमें कुछ सेटिंग करनी पड़ती है, तो मैं बता देता हूँ। जैसे हम व्हाट्सअप है ओपन किया हमने, और यहाँ पे दोस्तों कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं हमारे पास जिसमें कि बहुत सारे लोग बहुत सारे फ़ोटोज़ डालते हैं, फालतू की वीडियोस डालते हैं और वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाता है, जिससे हमारा पूरा डेटा खर्च हो जाता है। तो इसके लिए हमें थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें स्टोरेज एंड डाटा पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है वन यूजिंग मोबाइल डाटा है, ठीक है। इस पर ये मीडिया ऑटो डाउनलोड का जो ये सेक्शन है, यहाँ पे वन यूजिंग मोबाइल डाटा, ये देखिए, इन सबको यहाँ पे हमें अनटिक कर देना है, ठीक है, ताकि जो भी आ, कोई कुछ भी हमारे पास आए फ़ोटो वीडियो तो वो यहाँ पे ऑटोमेटिक डाउनलोड ना हो, बल्कि उसे हम ऑप्शनली जो है डाउनलोड कर पाएँ। और भी सेटिंग यहाँ पे करनी है आपको, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कुछ ऐप्स में। अब आप यूट्यूब में जाएंगे तो कुछ वीडियो होती हैं जो कि ऑटोमेटिक चलती हैं। यहाँ पे देखिए आप, तो ये देखिए यहाँ पे ये देख रहे हैं आप ऑटोमेटिक चल रही है। तो इससे भी क्या होता है कि जब हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमारा डेटा खर्च हो जाता है। तो इसके लिए हम एक सेटिंग करेंगे, अपनी प्रोफाइल में जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे जनरल सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये म्यूटेड प्लेबैक इन सीड इस पर क्लिक करेंगे और इसे यहाँ से ऑफ कर देंगे, ठीक है। ये ऑफ़ करना है तो इसके बाद जो जब भी हम यहाँ पे होम पेज पे आएंगे तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिक नहीं चलेगा, ठीक है। जब हम क्लिक करेंगे तभी ये चलेगा, ये देखिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूट्यूब में कुछ डेटा बचा सकते हैं। और भी कुछ सेटिंग है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद हमें करनी है यहाँ पे इंस्टाग्राम पे, हम इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो इंस्टाग्राम में भी हमारा बहुत कुछ डेटा खर्च हो जाता है। तो यहाँ पे भी हम अपने जो है प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम करेंगे क्लिक अकाउंट पे, ठीक है। और यहाँ पे हम करेंगे अभी मोबाइल डाटा यूज़, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें मिल जाता है डाटा सर्वर का, इसे ऑन कर देंगे तो जो हम यहाँ पे जो है यूज़ लेस डाटा, यानी बहुत कम डाटा यहाँ पे खर्च होगा हमारे इंस्टाग्राम में, तो इसे ऑन कर दीजिएगा आप यहाँ पे। और अब हमें करनी है फेसबुक में, क्योंकि हम फेसबुक भी बहुत ज़्यादा चलाते हैं, ये सोशल मीडिया ऐप्स ऐसे हैं जिनको हम चलाते रहते हैं। तो अब हम यहाँ पे फेसबुक में करेंगे एक सेटिंग, क्योंकि हम फेसबुक भी चलाते हैं और बहुत सारा यहाँ पे जो है डेटा हमारा कंज्यूम होता है और हमें पता भी नहीं चलता है। तो यहाँ पे हम अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जाएंगे सेटिंग में, ठीक है। सेटिंग में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है मोबाइल डाटा यूसेज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो है डाटा सर्वर, इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। इसको हम ऑन कर देंगे यहाँ पे मोबाइल डाटा सर्वर ये, ठीक है, forty percent less data by video quality, ठीक है। तो इसे ऑन कर दीजिएगा तो काफ़ी हद तक जो है हमारा यहाँ पे डेटा कंज्यूम होने से बच जाएगा। एक सेटिंग ये होगी। और एक सेटिंग दोस्तों हमें अपने प्ले स्टोर में करना है, वो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम करेंगे ऑटो अपडेट ऐप्स, क्योंकि हमारे कुछ ऐप्स ऐसे होते हैं जो ऑटो अपडेट होते हैं और बहुत सारा हमारा डेटा कंज्यूम कर देते हैं। तो हम चाहते हैं कि हम अभी अपडेट ना करें, कुछ देर बाद करें या जिस जब भी हमें पता, वैसे तो नोटिफिकेशन आ जाता है बट वो ऑटोमेटिक हो जाता है अपडेट, और हम नहीं चाहते हैं कि वो ऑटोमेटिक अपडेट हो। तो इसके लिए जो है हम यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे हम कुछ हद तक हमारा जो है डेटा कंज्यूम होने से बच जाएगा। तो ये भी आपको यहाँ पे करना है। और ये ऑटो प्ले वीडियोस, तो इनको भी आप यहाँ पे डोंट ऑटो प्ले कर दीजिएगा। और इसके बाद हम बैक हो जाएंगे और लास्ट की सेटिंग करेंगे दोस्तों हम अपने क्रोम ब्राउज़र में, क्योंकि हम क्रोम ब्राउज़र का ही यूज़ करते हैं। और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम करेंगे सेटिंग पे क्लिक, ठीक है। यहाँ पे जाना है और यहाँ पे नीचे आप जाएंगे थोड़ा तो यहाँ पे आपको लाइट मोड का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे क्लिक करेंगे और इसको ऑन कर देंगे आप, तो यहाँ पे आप काफ़ी हद तक जो है डाटा अपना बचा सकते हैं। और इस तरीके से आप कर दीजिए सेटिंग। तो मैंने भी की है पूरे अपने मोबाइल में और मेरा जो है अब पूरा डेढ़ जी बी डाटा पूरे दिन भर चलता है।